नमस्ते friends, swagat karti hu mein aaplogo ka mere channel पर। तो आज है संडे और अभी टाइम हो रहा है ट्वेल्व और आयुष का ट्वेल्व थर्टी में क्लास है, एबेकस सेंटर पे ही ऑफलाइन क्लास है। तो अभी तक ऑनलाइन क्लास चल रहा था और बीच बीच में कभी कभी ऑफलाइन होता है, तो फुल प्रिकॉशन के साथ वो ऑफलाइन क्लास में जाता है। और यहाँ पे आयुष के पापा आ गए हैं उसे ले जाने के लिए और मैंने उसे नीचे छोड़ दिया है। और घर आने के बाद अब मैं बनाऊंगी lunch. तो lunch में मैं बनाने वाली हूँ kela ka kofta. तो kela ka kofta के लिए केला मैंने बॉईल करके रख लिया था और बॉईल करने के बाद मैंने उसे साथ ही साथ अच्छे से मैश यहाँ पे कर रही हूँ, क्योंकि अगर हम लोग केला को बॉईल करने के बाद साथ ही साथ मैश नहीं करेंगे तो वो हार्ड हो जाता है और इसलिए साथ साथ ही मैश कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर मैं केला को मैश कर ली हूँ अच्छे से। और अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज बहुत कम ही डालना है, वो भी बारीक कटा हुआ। उसके बाद इसमें कुछ मसाले डालने हैं, जैसे हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च या कोई भी लाल मिर्च पाउडर आप एक चम्मच डाल दें। और अगर मिर्च पसंद करते हैं तो इसमें बारीक कटा हुआ मिर्च भी डाल सकते हैं। और नमक कोफ्ता के अनुसार। और इसे अच्छे से मैश कर लेना है। और साथ ही इसमें डालना है एक चम्मच बेसन। इसमें बेसन ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच, जिससे कि कोफ्ता जो है अच्छे से बाइंड हो जाए। उसमें बाइंडिंग के लिए बेसन डाला जाता है, तो बेसन बहुत कम ही पड़ेगा, एक चम्मच बस, जिससे बाइंड हो जाए अच्छे से। और इसे अब अच्छे से मिक्स करके, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसका कोफ्ता बनाना है। तो आप कोफ्ता किसी भी शेप में बना सकते हैं, जिस तरह का आपको पसंद आए, गोल टाइप का, सिलेंडर शेप का, या फिर जिस शेप का भी आप बनाना चाहें बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ऐसे इसे इसे मिक्स करने के बाद मैं इसे शेप दे दूँगी और उसके बाद सारा कोफ्ता बनाकर फिर मैं उसे अच्छे से फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे मैं सिलेंडर शेप का इस तरह से कोफ्ता का शेप बना रही हूँ। और कोफ्ता का शेप बनाने के बाद मैं अब मसाले की तैयारी करूँगी। तो यहाँ कोफ्ता बन गया है और अब मैं ग्रेवी की तैयारी करूँगी। तो यहाँ पर ग्रेवी के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया, उसमें डाल दिया सरसों का तेल। और अब मैं यहाँ पे डालूँगी बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ लहसुन, दो हरी मिर्च टुकड़ों में काट के मैंने रखा है, और उसके साथ साथ प्याज। मैंने यहाँ पे एक बड़ा प्याज लिया है। और अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है ब्राउन होने तक। और इसके फ्राई होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया एक टमाटर काट के, और अब इसे थोड़ा सा अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेना है। साथ ही मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और इसे फ्राई होने के बाद इसे गैस को बंद कर दिया और ठंडा होने के बाद इसका एक पेस्ट बना लेना है। और अब सेम इसी कढ़ाई में जब तक पेस्ट के लिए जो प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर है वो ठंडा हो रहा है, तब तक यहाँ पे थोड़ा सा मसाला मैं फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे तेल गर्म हो गया है और उसमें मैंने डाल दिया जीरा और लाल मिर्च और उसके बाद मसाले में गया धनिया पाउडर एक चम्मच, जीरा पाउडर एक चम्मच और हल्दी पाउडर एक चम्मच। और यहाँ पर पेस्ट भी बन के रेडी है। तो थोड़ा सा मसालों को फ्राई करने के बाद दो से तीन मिनट ही मसाले को फ्राई करना। उसके बाद मैंने इसमें ये पेस्ट डाल दिया और पेस्ट के डालने के बाद इसे अच्छे से सात से आठ मिनट तक ऑयल रिलीज़ होने तक फ्राई करना है कि जब तक मसाले से साइड से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। और जब ऑयल रिलीज़ हो जाएगा तो पता चल जाएगा कि हमारा मसाला फ्राई हो चुका है। और अब मैंने इसमें डाल दिया आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है थोड़ा सा, दो से तीन मिनट तक अभी और फ्राई करना है। और साथ ही साथ मैंने डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्च और कढ़ाई को मैंने दूसरी गैस में शिफ्ट कर दिया। अभी दो से तीन मिनट तक अभी और फ्राई करना है। और फर्स्ट वाले गैस में मैं तब तक कोफ्ता फ्राई कर लूँगी जब तक वहाँ पर मसाला जो है फाइनल स्टेज तक फ्राई हो जाए तब तक। और यहाँ पे कोफ्ता जो है फ्राई हो रहा है और मसाला फ्राई हो गया है और मैंने उसमें डाल दिया ग्रेवी के लिए पानी। और पानी हमें कोफ्ता के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि कोफ्ता जो है बहुत ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब करता है, तो उस हिसाब से हमें कोफ्ता में दुगना पानी डालना है क्योंकि कोफ्ता पानी को आधा एब्जॉर्ब कर लेता है। और कोफ्ता का जो ग्रेवी है वो अच्छे से खौल रहा है और उसमें मैंने डाल दिया बारीक कटा धनिया पत्ता और साथ ही साथ नमक कोफ्ता के ग्रेवी के अनुसार। और यहाँ पे जो कोफ्ता है एक बार का फ्राई हो चुका है और यहाँ दूसरे बार का भी फ्राई हो चुका है। तो थोड़ा मैं दूसरा काम करने लगी थी, ध्यान इधर से चला गया था तो थोड़ा सा कोफ्ता जल गया है हल्का सा, तो उसे मैं निकाल दूँगी, थोड़ा सा साइड से निकाल दूँगी। और यहाँ पे जो कोफ्ता का ग्रेवी है अच्छे से वो खौल गया और मैंने उसमें कोफ्ता डाल दिया है। और कोफ्ता डालने के बाद बस एक मिनट तक खौलने देना है। और उसके बाद यहाँ पर जो कोफ्ता बिल्कुल रेडी है और मैंने इसे धनिया पत्ता से गार्निश कर दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कोफ्ता का जो ग्रेवी है अभी इतना है और ये अच्छे से एब्जॉर्ब होके बिल्कुल बराबर में बन जाएगा। और यहाँ साथ ही साथ मैंने बनाया है rabdi. rabdi के लिए मैंने दूध को गैस पे लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिया था और इसे अच्छे से चलाते हुए करीब 20 से 25 मिनट तक अच्छे से लो फ्लेम पे दूध के कम होने तक पकाना है। और धीरे धीरे दूध का जो क्वांटिटी है वो कम होता जाएगा और दूध थिक होता जाएगा, इसका थिकनेस बढ़ता जाएगा और इस तरह से ये जो rabdi है बनकर बिल्कुल रेडी हो जाती है। और हमें इससे अच्छे से मिक्स करते रहना है बीच बीच में। और यहाँ करीब 25 से 30 मिनट में दूध जो है वो गाढ़ा हो जाता है, थिक हो जाता है। और लास्ट स्टेज में इसमें चीनी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है गैस के बंद करने के बाद। और यहाँ हमारी जो rabdi है बनकर बिल्कुल रेडी हो जाती है। और यहाँ पे rabdi बिल्कुल रेडी है, ठंडा भी मैंने इसे कर लिया है। और साथ ही साथ इसे मैं अब सर्व कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर दिया है थोड़े से बादाम डालकर ऊपर से। और यहाँ पे जो rabdi है बिल्कुल रेडी है। और आज हमारे lunch ki thali में है रोटी, केला की कोफ्ता की सब्जी, चना दाल की पकौड़ी, धनिया पत्ता टमाटर की चटनी और यहाँ पे सैलेड और साथ में है ये rabdi. तो ये है हमारी थाली। और अभी हस्बैंड lunch कर रहे हैं और आयुष भी अपने एबेकस सेंटर से आ गया है। और यहाँ पे आयुष मुझे कुछ चीज़ दिखा रहा है कि उसे मिला है। तो ये है उसका सर्टिफिकेट जो मिला है उसे, जो एजीसी का एग्ज़ाम अभी कुछ दिन पहले वो दिया था तो वो सेकंड राउंड है। और ये है फ़र्स्ट राउंड का सर्टिफिकेट जो उसे मिला है। फ़र्स्ट राउंड में वो विनर था, इसलिए वो सेकंड राउंड का एग्ज़ाम दिया है। तो ये फ़र्स्ट राउंड का सर्टिफिकेट और उसे गोल्ड मेडल मिला है। तो आयुष बहुत खुश है। तो अभी सेकंड राउंड का रिज़ल्ट अनाउंस नहीं हुआ है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलते रहें। तब तक के लिए बाय बाय।